हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने Moto G73 Android वाइल फोन में आप जो है नोटिफिकेशन वाइबरिसन सैटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं यानि ओफ कैसे कर सकते हैं और ये नोटिफिकेशन वाइबरिसन सैटिंग जो है होने के बाद ये जैटिंग कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जनकारी देने वाला हूं तो चलिए आपर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में सैटिंग पेज ओपन करना है ठीक है सैटिंग पेज में आपको option मिलेगा notification vibration का इसे select करना है यहां पर आपको notification vibration के इस page के अंदर ना आपको second option select करना है off का off पे select करेंगे तो off के सामने ले circle पे टिक माक लग जाएगा तो यानि कि आपकी इस तरीके से notification vibration setting आपकी disable हो जाएगी ठीक है अब यह notification vibration setting जो है डिसेवल होने के ब ही करेगा ठीक है तो यह notification vibration setting जो है डिसेवल होने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Moto G73 Android mobile phone में ठीक है अब मैं आपको यह notification vibration setting को ढूंड़ने का एक शौर्ट कर तरीका बता देता हूं आपके phone में इसके लिए आपको अपने mobile phone का setting page open करना है setting page में आपको सब सब पर यह search setting का option select करना है और यहाँ पर आपको search bar में टाइप करना है notification vibration इस तरीके से ठीक है तो आपको जो है नीचे की साइडिया option शो हो जागा notification vibration यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है जब भी आप search bar में setting का name आप टाइप करते हैं तो आपको spelling mistake नहीं करनी है अगर इससे क्या होगा ना आपका mobile phone आपको डेल इस setting में लेकर आ जाएगा और इस setting को highlight करेगा इस तरीके से तो यह एक shortcut तरीका इस setting को ढूंड़नेगा आपके mobile phone में